इस वीडियो में हम पढ़ेंगे आदर्शवाद, और आदर्शवाद अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का एक उपागम है। और ये वीडियो मुख्यतः यूजीसी नेट, PGT और Assistant professor के लिए उपयोगी होगा। इसके अलावा बीए और एमए के लिए भी ये काफ़ी उपयोगी होगा, लेकिन मुख्यतः इसको यूजीसी नेट और Assistant professor के हिसाब से तैयार किया गया है। तो आदर्शवाद को शुरू करने से पहले यहाँ पर हम आदर्शवाद और यथार्थवाद के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। आदर्शवाद, तो आदर्शवाद क्या करता है? अंतर्राष्ट्रीय शांति, सहयोग, बंधुत्व, नैतिकता व युद्ध उन्मूलन पर बल देता है। तो आदर्शवाद क्या करता है? अंतर्राष्ट्रीय शांति, सहयोग, भाईचारा और युद्ध उन्मूलन पर बल देता है। यानी कि युद्ध नहीं होने चाहिए, सभी राष्ट्र आपस में शांति से और सहयोग के साथ मिलजुल करके रहें। इसका प्रणेता है कांडरसेट। तो आदर्शवाद का प्रणेता कौन है? कांडरसेट है। इसके जो समर्थक विचारक हैं वे हैं Kant, Woodrow Wilson, Tagore, Nehru, David Held, Bertrand Russell, Richard Falk, ये सभी इसके समर्थक विचारक हैं। और दूसरी तरफ है यथार्थवाद। तो यथार्थवाद आदर्शवाद का बिल्कुल उल्टा है। यथार्थवाद है वह शक्ति, विस्तार, राष्ट्रहित व युद्ध पर बल देता है। तो आदर्शवाद तो क्या कहता है कि युद्ध नहीं होने चाहिए, जबकि यथार्थवाद कहता है कि राष्ट्रों के मध्य संघर्ष और युद्ध होना स्वाभाविक है, क्योंकि प्रत्येक राष्ट्र अपने राष्ट्रीय हितों की पूर्ति करना चाहता है, इसके लिए वह दूसरे देशों के साथ संघर्ष अवश्य करता है। तो यथार्थवाद शक्ति, विस्तार, राष्ट्रहित व युद्ध पर बल देता है। उसके बाद में यथार्थवाद में दूसरा पॉइंट है, किसी राष्ट्र का मुख्य लक्ष्य सुरक्षा व उत्तरजीविता है। तो यथार्थवाद कहता है कि कोई भी राष्ट्र है उसका सबसे मुख्य लक्ष्य यही होता है कि उसकी सुरक्षा बनी रहे और उसका सर्वाइवल बना रहे, यानी कि उसका अस्तित्व बना रहे। शांति के लिए शक्ति संतुलन, भय का संतुलन, सुरक्षा दुविधा आदि साधन अपनाए जाते हैं। तो ये शक्ति संतुलन, भय का संतुलन और सुरक्षा दुविधा क्या होते हैं, ये आगे आएंगे तब हम इसको विस्तार से जानेंगे। तो यहाँ पर आप इतना ही जान लो कि जो यथार्थवाद है वह शक्ति संतुलन, भय का संतुलन, सुरक्षा दुविधा आदि पर बल देता है।
अब यहाँ पर जो आदर्शवाद है उसके कुछ उदाहरण लिखे गए हैं। तो पहला उदाहरण है वुड्रो विल्सन का चौदह सूत्री कार्यक्रम। यानी कि जब फर्स्ट वर्ल्ड वार हो चुका था या अपने अंतिम दौर में था, उस समय वुड्रो विल्सन ने राष्ट्रों के मध्य शांति रखने के लिए चौदह सूत्री कार्यक्रम प्रस्तुत किया था। दूसरा है पेरिस शांति सम्मेलन 1919। तीसरा है राष्ट्र संघ की स्थापना 1920 और चौथा है कैलांग ब्रियां पैक्ट उन्नीस सौ उनतीस। और इस पैक्ट में या इस समझौते में नीति के रूप में युद्ध का त्याग करने पर बल दिया गया था। यानी कि जो ये उदाहरण है, ये चारों उदाहरण किसके हैं? आदर्शवाद के हैं। और आदर्शवाद क्या है कि एक ऐसा उपागम है जो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में सहयोग और शांति पर बल देता है। तो ये तो हमने आदर्शवाद और यथार्थवाद के बारे में थोड़ा सा सामान्य जानकारी प्राप्त कर ली है। अब आदर्शवाद को डिटेल में पढ़ते हैं। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में आदर्शवादी उपागम का प्रणेता कांडरसेट है। इसको पुनर्जीवन 1919-1920 में वुड्रो विल्सन द्वारा दिया गया। तो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में आदर्शवादी उपागम का प्रणेता कौन है? कांडरसेट है। कांडरसेट ने ही सबसे पहले कहा था कि सभी राज्यों को मिलाकर के एक विश्व व्यवस्था का निर्माण किया जाना चाहिए, जिसके तहत सभी देश आपस में मिलजुल करके शांति और सहयोग के साथ रहें। इसके बाद में इसको पुनर्जीवन किसने दिया था? वुड्रो विल्सन ने दिया था। वुड्रो विल्सन अमेरिका के राष्ट्रपति थे। अगला पॉइंट है, आदर्शवाद अंतर्राष्ट्रीय राजनीति से युद्ध, भूख, असमानता, तानाशाही, शक्ति, दबाव तथा हिंसा को समाप्त करने के पक्ष में है। यानी कि जैसा कि नाम से ही प्रतीत होता है कि जो आदर्शवाद है वह सभी आदर्शवादी बातों पर बल देता है। आदर्शवाद यह नहीं देखता कि वास्तव में विश्व में क्या चल रहा है, बल्कि इस बात पर बल देता है कि विश्व में क्या होना चाहिए। अगला पॉइंट है, यह एक आदर्श विश्व के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए साधन के रूप में नैतिकता को अपनाना चाहता है। ठीक है, तो क्या साधन होना चाहिए? नैतिकता। तो आदर्शवाद किस पर बल देता है? नैतिकता पर बल देता है।
इसे आशावादी सिद्धांत कहा जाता है क्योंकि यह मानता है कि विश्व में न्याय व शांति की स्थापना की जा सकती है। तो जो आदर्शवाद है वह क्या है? एक आशावादी सिद्धांत है। यह आशा करता है कि जो युद्ध और संघर्ष है वह थोड़े समय के लिए है। युद्ध और संघर्ष के बजाय लंबे समय के लिए विश्व में न्याय और शांति की स्थापना की जा सकती है। अगला पॉइंट है, आदर्शवाद लोकीय अवधारणा में विश्वास करता है। मानव स्वभाव के संबंध में इसने लोकियन विचार को अपनाया। तो आदर्शवाद लोकीय अवधारणा में विश्वास करता है। तो लोकीय अवधारणा मतलब जॉन लॉक के विचार। जब हम पश्चिमी राजनीतिक विचारक पढ़ते हैं तो उसमें जॉन लॉक को भी पढ़ते हैं। तो जो जॉन लॉक है वह मानव के स्वभाव को अच्छा मानता है। तो आदर्शवाद कहता है कि यदि मानव का स्वभाव अच्छा है तो विश्व में राष्ट्रों के मध्य सहयोग और शांति हो सकती है, क्योंकि राष्ट्रों को भी मानव ही चलाते हैं। तो यदि मानव का स्वभाव अच्छा है तो राष्ट्रों का स्वभाव भी अच्छा हो सकता है। अब देखते हैं आदर्शवाद के प्रमुख विचार। पहला विचार है, मानव स्वभाव से अच्छा व शांतिप्रिय है। दूसरा है, बुरा मानव स्वभाव बुरे वातावरण तथा बुरी संस्थाओं की उपज है। तो जो मानव का स्वभाव है वह मूलतः तो अच्छा है, लेकिन बुरा इसलिए बनता है क्योंकि कभी-कभी बुरा वातावरण हो जाता है या बुरी संस्थाओं का निर्माण कर दिया जाता है, इस कारण मानव का स्वभाव बुरा हो जाता है। लेकिन मूलतः मानव स्वभाव से अच्छा होता है। मानव कल्याण तथा सभ्यता का विकास सभी व्यक्ति करना चाहते हैं। अगला पॉइंट है, युद्ध अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की सबसे बुरी विशेषता है। तो जैसा कि हमने शुरुआत में पढ़ा था कि जो आदर्शवाद है वह युद्ध उन्मूलन पर बल देता है। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में युद्ध व संघर्ष संक्रमणकालीन है। संक्रमणकालीन का मतलब है स्थायी नहीं है, बल्कि थोड़े से समय के लिए है। समय बीतने के बाद युद्ध और संघर्ष कम हो जाएंगे और शांति और सहयोग की स्थापना हो जाएगी। जबकि जो यथार्थवाद है वह मानता है कि युद्ध और संघर्ष स्थायी हैं, वह हमेशा विश्व में चलते रहते हैं। लेकिन आदर्शवाद मानता है कि युद्ध और संघर्ष क्या हैं, संक्रमणकालीन हैं।
अंतर्राष्ट्रीय समुदाय को उन विश्व व्यवस्थाओं तथा प्रवृत्तियों की समाप्ति करनी चाहिए जो युद्ध को बढ़ावा देती हैं। तो आदर्शवाद क्या कहता है कि उन विश्व व्यवस्थाओं को समाप्त कर दिया जाना चाहिए जो युद्ध को बढ़ावा देती हैं, यानी कि ऐसी संस्थाओं का निर्माण किया जाना चाहिए जो युद्धों को रोकती हैं, शांति को बढ़ावा देती हैं। विश्व सरकार की स्थापना तथा अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को बढ़ावा दिया जाना चाहिए, क्योंकि विश्व सरकार होगी तभी शांति की स्थापना रहेगी, सभी देश उसके नियंत्रण में रहेंगे। अब देखते हैं आदर्शवाद के समर्थक विचारक कौन-कौन से हैं। तो सबसे पहले है कांडरसेट, जिसको आदर्शवाद का जनक भी कहा जाता है। उसके बाद में है Kant, Woodrow Wilson. Woodrow Wilson कौन थे? अमेरिका के राष्ट्रपति। उसके बाद में है टैगोर, यानी कि रविंद्रनाथ टैगोर। उसके बाद में है Nehru, David Held, Bertrand Russell, Richard Cobden, Richard Falk, Margaret Mead और महात्मा गांधी। तो यहाँ पर आपको कांडरसेट, कांट, वुड्रो विल्सन इनके बारे में ज़रूर याद रखना है, क्योंकि कांडरसेट क्या है? आदर्शवाद का प्रणेता है और कांट एक महत्वपूर्ण विचारक है जो आदर्शवादी है। उसके अलावा वुड्रो विल्सन, क्योंकि वुड्रो विल्सन ने आदर्शवाद को पुनर्जीवन प्रदान किया था। आदर्शवाद के सबसे बड़े प्रवक्ता अमेरिका के राष्ट्रपति वुड्रो विल्सन रहे हैं। अब जब हमने समर्थक विचारक पढ़े थे तो उसमें एक नाम पढ़ा था कांट। तो कांट की बुक का नाम है परपेचुअल पीस, यानी कि शाश्वत शांति। शाश्वत शांति का मतलब एक ऐसी शांति जो लंबे समय तक बनी रहे या हमेशा के लिए बनी रहे। तो एग्जाम में जो हमारा नेट का एग्ज़ाम होता है या Assistant professor का एग्ज़ाम होता है या फिर कोई PHD entrance एग्ज़ाम होता है, तो उसमें सीधा-सीधा पूछ लेते हैं कि शाश्वत शांति का संबंध किस विचारक से है, तो वो है कांट। अब कांट कहता है कि शाश्वत शांति की स्थापना के लिए हमें तीन काम करने होंगे। तो पहला काम क्या है? प्रत्येक राज्य में गणतंत्र होना चाहिए। गणतंत्र का मतलब होता है जनता द्वारा चुना गया शासन। तो कांट कहता है कि यदि शासक जनता द्वारा चुने जाएंगे तो वे युद्ध नहीं करेंगे, क्योंकि जो जनता होती है वह कभी भी युद्ध नहीं करना चाहती है।
जनता हमेशा शांति बनाए रखना चाहती है, तो प्रत्येक राज्य में गणतंत्र होना चाहिए। दूसरा है प्रशांत संघ का गठन। कांट कहता है कि जो शांति प्रिय देश होते हैं उनको मिलकर के एक प्रशांत संघ का निर्माण कर लेना चाहिए। और तीसरी बात है सर्वदेशीय अधिकार, यानी कि जो सभी देश हैं उनके नागरिकों को समान अधिकार मिलने चाहिए। तो ये तो हो गई कांट की शाश्वत शांति, परपेचुअल पीस। अब देखते हैं आदर्शवाद के उदाहरण। सबसे पहला पॉइंट है वुड्रो विल्सन का चौदह सूत्री घोषणा पत्र, राष्ट्र संघ की स्थापना, राष्ट्रीय आत्मनिर्णय का अधिकार। यानी कि ये सभी काम शांति की स्थापना के लिए किए गए थे। और आदर्शवाद का मुख्य लक्ष्य क्या है? विश्व में शांति की स्थापना करना। दूसरा है कैलांग ब्रिया पैक्ट उन्नीस सौ उनतीस, इसमें युद्ध उन्मूलन पर बल दिया गया था। तीसरा है नेहरू का पंचशील उन्नीस सौ चौवन में, और पंचशील समझौता भारत और चीन के मध्य हुआ था, यह भी एक आदर्शवादी समझौता था। अब है आदर्शवाद की आलोचना। अब आलोचना में हम केवल एक आलोचना पढ़ेंगे, इसकी काफ़ी आलोचनाएं हो सकती हैं, लेकिन यहाँ पर एक विचारक का नाम है इसलिए हम इसकी एक आलोचना पढ़ लेते हैं जो इम्पोर्टेंट है। यह अति आशावादी व काल्पनिक है। नॉर्मन एंजेल इसे महान भ्रम कहता है। तो आदर्शवाद को महान भ्रम कौन कहता है? Norman Angell. इसके अलावा आदर्शवाद की और आलोचनाएं भी की जा सकती हैं कि जैसे हम अनुभव में भी देखते हैं कि प्रत्येक राष्ट्र अपने राष्ट्रीय हितों की पूर्ति के लिए लगा रहता है, वह अधिक से अधिक शक्ति प्राप्त करना चाहता है। तो ये तो गया हमारा आदर्शवाद। इसके अलावा आगे भी फिर से आदर्शवाद के बारे में नोट्स हैं, अगर आप देखना चाहो तो एक बार वीडियो को रोक करके इसमें पढ़ लेना। एक बार मैं इनको आगे निकाल देता हूँ तो आप इनको रोक रोक करके अपने नोट्स में उतार सकते हो। जैसे फिर से यही लिखा है कि युद्ध अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की सबसे बुरी विशेषता है। युद्ध समाप्त किया जा सकता है और किया भी जाना चाहिए। ठीक है, ये फिर हैं आदर्शवाद के प्रमुख विचारक। तो ये हो गया हमारा आदर्शवाद। कोई भी एग्जाम हो, अगर आदर्शवाद का क्वेश्चन आएगा तो इससे बाहर नहीं आएगा।